शांदार और बेदाग सफर, मार्केट का नमबर वन लीडर, भरोसे का सबसे बड़ा नाम दुनिया बर के बाज़ारों में भले अभी भी मंदी की चिंताएं हो, महंगाई का डर हो या फिर ब्याज़ारे कब बढ़ना रुकेगी, इस पर अंदाजा लगाने का सिस्टम चल रहा हो, लेकिन भारती बाज़ार जबर्दस मजबुती के साथ लाइफ टाइम पर लाइफ आपके चेहरे पर मुस्कुराइट लाते हैं, वो हर रोज नए हाई की तरफ बढ़ते हुए नज़ार है, तो ऐसे में हमने की है एक खास सिरीज की शुगात, लाइफ एट लाइफ आईफ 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 आईव, जी हाँ, जब बाजार जिंदगी बरके सबसे उपरी इस्त से करना है, और इसलिए इस सिरीज की शुगात हम करने जाने हैं, बाजार के जाने माने दिगज और वेल्ट क्रेशन के हिंदुस्तान के सबसे बड़े एक्सपर्ट, मोतिलाल ओसवाल फिनेशल सर्विसर्स के को फाउंडर और चेर्में राम देव अगरवाल साब हमारे हो रही है, तो जनरली हम मिलता है, लंबे समय बादेशल के आपको बताना है, अपने बताने, वेल्थ अच्छी बन रही तो आपके खाल अच्छे है, चाल बाजार के आप बताएंगे तो हमने पता च जजएगा आगई क्या हो रहा है, यह से आपने बोला कि लाफ्टाइम ह जिए वेल्थ अच्छा है, हेल्थ अच्छा है, फिर सब कोई अच्छा है, तो पहले सर हेल्थ से शुरुवात करें, fit and fine एक दम परफेक्ट, चुड़, ओके, लाइफ हाई, यह दिख रहा है मार्केट का लगवग लगवग उन लेवल के आसपास है, वेल्थ बन रही है सर, लाइफ टाइम हाई है सिर्फ लास पहटतर साल का, अगले पहटतर साल का लाइफ टाइम हाई है, तो यह क्या है, जिसे मैं हमेशा बोलता हूँ कि मैं तो सो के इंडेक्स से चलो कि इसा, सो का sensex, sensex होता है, तो वहाँ से बासाट, तेरहे फज़ा है का sensex, अभी मैं देख तो यह तो बजार 12-13-14% से बढ़ते चले आता है, मतलब भी जो आपका 18,000-18,000 का निफ्टी है तो वो 37-37,000, 40,000, यह समझ जीजिए आप, यह है 23, तो आपको 25-28, 28-30 के बीच में कभी भी आपको 40,000 का इंडेक्स दिखिए आपको, अब वो कब होगा, कैसे होगा, किस स्प टार्गेट बनता है, यह आपने आज हेडलाइन दी मज़े सर, आप लोग अल्टाइम हाय बोलते तो ऐसा लगता है, बज्यान में रखके फिर उसके बाद इन्वेस्ट करने, यह ताइन बजार से बाहर रहने का नहीं है, यह दूसरी हेडलाइन है, बाहर नहीं है, अगे आप जो खहितना है जैसे खहितना ख Alors जो गंसी आफ इंग जब ऑट के अंदर हो आप बईसे जो हो सकता है कि यह सु Nebraska haha अंब हरे Sun आप बार आप फेस्ट भैम कंड परसंट बने गानड़ बना है अब इस साल जो है इस निपujता यह को लगत है कि अपर ब्याद चल सकता है मालो 12-15% का earnings है, हो सकता है बायार 17-18, 20 टागर चले, हो सकता है बायार फ्लाइट रहे 5-8 टागर बड़े, लेकिन जितना देर बायार यहां रुखेगा, उतना ही आपका धनी कठा हो रहा है, वो recurring deposit है, cumulative recurring deposit है, वो 23-24 चलेगा, बट क्या इतने सारे अच्छी चीज़ हो रही ह है, economy recover हो रहा है, आपका FIs का view positive बनते है रहा है, earnings are shaping up, valuations are reasonable, best है, बिल्कुल, बढ़िया समय है, एकदम first class समय है, और आम तोर पर sensex, nifty का level सर को पता भी नहीं होता, कई बार जब show के पहले पूछते मुझे, मुझे सर, अरी level क्या चल रहा है, यह तो बता दो, लेकिन आज सर ने बला कि अगर 2008-2030 तक इसी speed से रहे और रहना भी चाहिए, तो आप 40,000 के निफ्टी के भी दर्शिन करने तो बड़ी बात नहीं है, सर आपने कई सारे कारण बता है, मैं कि करके उस पर आता हूँ, सबसे पहले, जो आप हमेशा सबसे ज़्यादा देखते है, जिसमें ज़्यादा निगेटिव ने आए है, पॉजिटिव बैंकिंग और फिनाशी सेक्टर में से था ही, वो बहुत जोर से आ है, ये quarter में और जोर से दिखेगा, लास्ट ये का first quarter खराब था, तो इस बात बड़े-बड़े delta आएंगे, जून quarter में, तो फिर उसके बाद जो है, मत लेकिन motorcycle नहीं भी रहा था, अब वो थोड़ा wide spread हो रहा है, अब वो case shape नहीं दिख रहा है, अच्छा लग रहा है कि now it is wide spread recovery, finally trickle down तो थोड़ा नीचे के level पर भीया रहा है, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि जो अभी two wheeler का demand जो है, बहुत robust था, मजबूत, अभी आप देखे लग रहा है कि now recovery is becoming very broad spread, अच्छा जो credit offtake, जो broad number है, वो भी आपका 13-14%, 15% अभी चल रहा है, अच्छा उसके उपर से आप देखे कि GST collection जो कोई fudge नी कर सकता है, every month it is coming, वो भी 157,000 crores, first month of the year, after 187, तो ये भी बहुत अच्छा है, मुझे लगता है कि 12% growth है last year से, फिर लेकि आप manufacturing services to 62-63 है, manufacturing is also 57, सब मिला कि mahol बहुत अच्छा है, और inflation भी under control है, interest rate भी pick out हो गया है, अभी अब तो मदा आने बयार में shopping करना ही पड़ेगा, आपके लिए तो shopping car समय वो होता है, जब थोड़े ठंडे हो, market dry, डिले हो, लेकिन अब तो फिर भी अभी यहां से भी अच्छी मजबूती वाला महूल है, तो एक कारण तो हमने बता है, company की कमाई मजबूत है, tax collection और economy की हालात काफी बैतर है, हमारे हालात देखते तो सीना चोड़ा हो जाता है, और बाहर के हालात देखते तो इसा लगता है, कि मामला डिला हो जाता है, आज ही World Bank ने कहा भी है ग्लोबल ग्रोथ का तो अनुमान बढ़ा रहे है, 1.7% से 2.1% कर रहे हैं इस साल के लिए, हमारा गटा रहे है, 6.6% से 6.3 कुछ ऐसा कर रहे हैं, तो क्या ऐसा नहीं होगा, कि सर हम तो मजबूत ही है, हमारी तो ग्रोथ ही, अगर बाहर की economy और जादा ग्रोथ करेगी, तो हमारे जो कुछ यह sectors, कुछ ग्लोबल मार्केट पर dependent है, उनकी ग्रोथ और बढ़े की सर? वो सब economies लोग से पूछे, वो calculation कैसे कर रहे हैं वो, मैंना लेकिन, broadly, even 6.2, 6.3 जो बोल रहे हैं वो, वो तो 0.3, 0.4, plus minus तो जो भी बोलते हैं, एक साल पहले उसका सब आता है, उसक बीस-पचीस साल में, जो 1.5% अफ ग्लोबल GDP था, अब हो गया सानगे तिन परसेंट, ठीकिन, FI नहीं उतना अलोकेशन बहा नहीं बहा है, अब यहां से अगले 10 साल में, जो 10 साल, अगले 10 साल सबसे इंपर हैं, कोई भी आदमी इन्वेस्स कर रहे है तो, तो अगले 10 साल अगले 10 साल में, और आएंगे भी तो होसल में, तो बीना भाव देखे हैं, बीना भाव देखे हैं, अब बीना भाव देखे हैं, अब कब होगा, वो मनी वालाओ, तो यह जो बगदर मचेगी, जब एक और लोकल मनी है, हमारे इंवेस्स बार मेच़ोर हो चुके है, शुरी जो यह प्रमोटर्स हैं, जो डोमेस्टिक प्रमोटर्स हैं, उनके लिए वो थोड़ा सप्लाई करेंगे, नियू इसुद आएगा, विच इस बड़ी प्रोसेस, यह बजार का नियम है, कि बजार उच्छा जाता है, तो आपको नए सप्लाई, आनक चीज़ तो बजार उसस और इस तरब जो है, जो प्रमोटर्स जिनको लगता है कि अभी मेरे बहुत बड़ा खाइने का है, या और कुछ करने का है, तो अब किस इसका इंतजार कर रहे हैं, वो तो उनसे पूछने से, वो जी बताएंगे, आपको कि जब आएंगे तो यह आएंगे, मताब उनसे सब लोग का रिक्मेंडेशन है, अल्टिमेटली GDP ग्रोफ रेट, कॉपर प्रॉफिट बहुत है, तो कोई चॉइस नहीं है, आपने ओटो की बात किया, आपका फेवरेट सेक्टर भी रहा है, लेकिन रेट सेंसिटिव स्टोक जितने भी है, बैंक, ओटो, रियल स्टेट, जो हिंदुस्तान की एकोनोमी से जुरू है, गजब के नंबर्स गजब की ग्रोफ क्या यह अभी भी यह स्पेस जहां, बुलिश रहना चाहिए, लिकिन का यह पूरा बारा महने जो खराब था इनका, मतलब बेस एफेक्ट है, जैसे पटिबर इन टूइलर होगर हमी जो है यह पहला साल चालो रहा तो उनका बेस नीचे है, उसी काहन से ग्रोफ रेट सा लुकिंग मच आया, बीस टका पचीस टका ऐसा देख रहा है, जैसे आपने रेट सेंसेटिव में आपने रियल इसेट की बात की, तो रियल इसेट पहले पहले होगर हुआ हुआ, शुरू में आपने इसेट की और लोगों को लगा चलो उसके वज़े से बात से खरेंब लेकिन ईमांड सुस्टेट है, सुस्टेट है across India, सो मेरे क्वार से रियल इसेट एक बहुत बड़ा सेक्टर है और जैसे बजार से भी जो है बजार में जो वेल्थ करेज होता है, उसका भी कुछ जो है रियालिस्टेट में जाता है, इस बार कि बजार में इतना ज्यादा डीप करेक्शन नहीं हुआ, बजार रुका जार हुआ एक साल से, लास्ट ये फ्लाट इयर, तो बजार रुका हुआ था, उससे क्या हुआ कि सब लोगों को जिसका माल दस क्रों का 20 क्रों हो गया, उ तो as the market goes up, यहां से, इसमाल 8 यार का 20-22 होता है, मेरे रहता है इसका ज्यादा एफेक्ट आएगा आपको रियल सेट में भूम, बिल्कुल, रियल सेट में भूम होगा और जाहर सी बात है उसका असर फिर स्टॉक में भी आना ही आना है, अच्छा एक और बैंक्स को लेकर आ प्रदार सब कुछ है, दूसरे तरफ काफी लोग आनते की जो net interest margins पीक आउट हो रहे है, अब थोड़ा रुखना चाहिए, तो आपका व्यू क्या है इस वक बैंकिन सेक्टेर पर है, अब किसी बैंकर से हमेसा ही मिलते रहते हैं, अर अब ते का जो सिमूला कात्वया दिया है, तो सब भी बोल रहा है कि भाई, इस ड्रीम रन राइट नौ, हाँ मताब highest margin and lowest credit cost, तो अच्छा, demand में बहुत बढ़िया है, अच्छा, दूसरा क्या है कि इन्हों है, जो COVID की टाइम में जो भी write-off किये थे, वो सब recovery भी हो रहे है, सब तरफ से हारत अच्छी है, और credit गो है कि एकदम top हो गया है, तो मता cyclical है, चलो थोड़ा सा profit book करें, थोड़ा slow हो जाए, लेकि मुझे लगता है कि credit lending तो हुआ ही अभी, lending तो इसे बारा महीने हुआ है अभी, उसके पारे तो पूरा COVID के करना से affected था और clean था, so bank के तकलीफ चालो होने के लिए कुछ नो कुछ credit expansion हो जाए, और गलत credit expansion हो जाए, अभी यहां से जब रेस चालो होगा, तो बहुत ज़्यादा credit होगा और बहुत घंग credit होगा, वो अभी चालो नहीं हुआ है, वो अभी समय होगा है, और RBA भी गार्ड में है, banks भी बहुत गार्ड में है, and so बिना गलत काम के भी उनके पैसे क about, एक और space जो पिछले साल, दो साल में बड़ी सुर्क्यों में रही है, पैसे टूटे भी है लोगों के, बन भी रहें थोड़े-थोड़े, यह new-edge e-commerce company जो IPO आए है, वो बहुत interesting होगा है, so sir आपके view सुझाना चाहता हूँ मैं, क्या मतलब अब यह अच्छे level आ गे हैं ज हाटे भी किये, लेकिन वहाँ से इतनम स्टिप global correction हुआ, और यहाँ भी correction हुआ, लेकिन वही जो होना था कि निचे जागी, सब entrepreneurs, वो सब के साब सोच रहे है, कैसे हम path to profit करें, कैसे जल्दी-जल्दी हम profit में आता है, अभी hold लगी है कि कौन पहले profit दिखाएगा, जितने भी profit के यह है कि इसमें क्या है, इसका एक business model क्या है कि इनका asset light है पूरा का पूरा, सब write-off कर दिये, जो भी cost of है, उनका कोई plant machine है नहीं, जिसे आप जो भी दूसरा cement plan लगाते है, इसली plan लगाते है, या retail लगाते है, physical retail लगाते है, उसमें क्या है, आपको दुनिया के capex होता ह पार सब बालनेशिब में चलाता है, और फ़र amortization से आता देरे देरे, यहां पर क्या है, सब उनका राइट आफ कर दिये पीछे, अब जो आएगा, बहुत खरा profit आएगा, अभी profit उनकाना है, अभी promise to profit is much more invisible, रही दिख रहा है, आ जाएगे मतलँ, अच्छा एक दूचीज disruptive भी होने वादा, जैसे retail है, retail बोलते हैं 700 billion dollar का retail है, जो आपका grocery का retail है, तो वो रोजमर्णा की चीज़ है, अब उसमें क्या है कि यह भाई लोग सब जितने quick commerce है, जो इंस्टा मार्ट है, आपका, इसका क्या नाम है, जो है, ब्लिंकेट, दूसरे तिंचार है, वो सब जो ह आपना dark stores set up करते हैं और बहुत fast grow हो रहा है, तो food जाज़ता है उनका, लेकिन यह दूसरा business is also becoming very interesting, बहुत large opportunity and growing opportunity है, तो ऐसा मुझे लग रहा है कि यहां से भी इस segment से एक दो बड़े company निकलेंगे, 50-100-200 billion dollar हो वाले, समय से, इवेंचुले निकलेंगे, पका निकलेंगे, क आपका जब business चालो हो रहा है, तो पहले 25-50 company होती थी, वो धीरे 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 का भी घटती थी, जैसे हम लोग ब्रोकिंग चालो के 80 समय तो 500 company थे, अब जाके 10-15-20 होई, तो यहां पर किया है, शुरू से ही दो company है वस, तो if the opportunity is large, एक दो company है, तो मेरे खियाल से इनको value create कर पैसे भी है, इनको आता भी काम करने का, और अपना बे revolution है, delivery है अपने घर में, हर चीज के delivery हो रही है, यह तो last 3-4-5 साल का ही इजाद है पूरा, यह इंटरनेट से जुड़े है, डिजिटल इंडिया से जुड़े है, कई सारे नई-ने स्टॉक से, नई-ने थीम्स हैं, वह पर आप positive हैं, bullish हैं, हाँ मतब एक company देखना हैं पड़ेगा बर digitally powered business model है, digitally powered, आपका business old style के है, इस से physical, गूगल जो है, और Facebook हो रहा है, यह सब क्या digitally powered है, और digital delivery है, पूरा complete digital, end to end digital है, product भी digital है, और process भी digital है, हाँ पर क्या है, product is all physical, जैसे आप food बुला रहे हैं, तो आपको घ घर में खाना आएगा, आपको कपड़े खाई रहे हैं, आपको ग्रोसरी खाई रहे हैं, तो आपको physical delivery है, physical plus digital, physical है, तो आपको पूरा जो enablement है, पूरा मतब जो transaction machine है, logistic machine है, वो पूरा पूरा digital है, तो फिजिटल महल में, मेरो को यहां पर लगता है कि कुछ बड़े companies बने अचा सर, एक चीज़ हो, कि आप हमेशा कच्छे तेल के साथ हमारी economy को जोड़ते हैं, अब तो बड़ा comfortable हो गया है, तो क्या इसका कहीं कुछ फाइदा मिल सकता है, इसके लिहाद से निवेश करने के बारे में सोचना चाहिए, 75 dollar, अब तो opaque plus बोलता है, production गटाएंगे, फि अब जैसे से ऊपर भी टिकता भी नहीं, आप कितना भी काटो पाटो, वो अभी क्या देखें, यह उक्रेन के लड़ाए के चलते हैं, और जो भी बजाय में supply demand हो रहा है, वसको देख के लाइसा लगता है, कि it's still a seller's market, मतलब साथियर्भिया, कार्डेल जो है जितना opaque के, व मतलब वो जो चाहते हैं, वो भाव मिलेगा उनको, मुझे लगता है कि sweet spot is about 75 dollars, which is comfortable for India, अब सवाल यह कि, अभी जैसे, यहां पर तो fuel demand बढ़ी रहा 7% से, यहां पर जो fuel marketing company से, जो last day घाटा के, वो सब bumper profit कमा रहे हैं, आद देखने एक दो quarter से, अब वो एक बार फुकम बहुत डरा हुआ हमसे, कि सरकार कभी भी इसमें बेचारों को, मतलब balance sheet कर लेती है, खराब time में, तो वो एक हो गया last day, उससे कहां से सब investor डर गया है, लेकिन मुझे लगता है कि वहां पर बहुत बड़ा profit बनेगा, at least company से profit बनेगा, बैयार कैसे treat करेगा, और देखना चाह metal, pharma, IT, यह चल नहीं रहे, यह कब चलेंगे, अब सब थोड़ी चलेगा, अब इन में मौका है, पैसा लगाने का है, पैसा लगाने का है, पैसा लगाने का है, पैसा लगाने का है, जैसे IT है, IT में क्या है कि ठीका, sector might be slow, लेकिन उसमें specific companies जो है, वह बहुत अशी कर रहे है जैसे कोई mid-size companies है, जिनको particular type of skills है, जैसे AI होगर में, उनके specific projects है, उधर growth rate ज्यादा है, तो clearly आप देखो कुछ-कुछ company, वहाँ पैसे जो automotive EV space में जो अच्छा कर रहे है, तो उन companies में growth है, जहां बजार अभी क्या है, जहां पर growth है, वहाँ पर तुफान है, चाहे वो sector कहीं कभी हो, बट aggregate sector में growth नहीं है, तो clearly वह sector का index जो है, थोड़ा नीचे रहेगा, अभी IT जो है, थोड़ा सा slow track में है, अभी last 2 साल में काफी अच्छा था, इस साल थोड़ा slow track है, बेभी इस साल का base बनगे, अगले साल उसमें भी number आ जाएगा, तो सब का number आएगे, हर, चर्ण अधिर भांटेज है, मतब profitable है, deeply profitable है, तो it's just matter of time कि भई अच्छा यह जब बजार में out of favor रहता है, तो उस समय अच्छी company, reasonable धाम में मिलने का chance होता है, और जहां से थोड़ी गर्मी आए, देखते थोड़ी 25% बढ़ जाता है, और जो reasonableness खता है, चीक बाद, अज़े सर, एक space जो बहुत जबदस भूम है, mid cap और small cap शेवरों की, जो हमारे सारे दर्शकों को बड़ी परसंद आती है, यह चलते तो हमारे शेवरों के दाम थोड़ी उपर आता है, पैसा तब बनता है, कहीं कोई euphoria होने के संकित तो नहीं, ऐसा तो नहीं कुछ ज़्यादा हो गया, कु अच्छ दूसरा ही है, एक बार बढ़ गया तो आपका expectation कम हो जाना चीए, ऐसा नहीं का growth खतम हो गया, stock all time high हो गया, आगे भी बहुत बहुत बढ़ेंगे, जो अच्छी companies हैं, कोई किसी का high नहीं है, जैसे index का high नहीं है, जैसे किसी का all time high नहीं है, all time high for the past है, आगे बहुत जगह है, सब में, multiple times, 5 times, 10 times, मैं तो management से मिल रहा हूं, मैं तो management बोल रहा है कि हम अगले 5 साल में 5x करेंगे, तो management पूछ रहा है, why not 10x, इस type के सब board meeting में बात हो रही है, तो महल जो है, मैं तो सिर्फ सुनते रहता हूं कि कौन कर सकता है, नहीं कर सकता है, बात की बात है, ल जिससे जटका लग सकता है, थोड़ा अलट रो भई, वैसा कुछ है तो, चाहे वो global market का हो, तो वो जड़ा सर्फ बता देंगे, क्या सावदान रखनी है, गैरेंटिट आएगा, और वहां सा आएगा, जहां से आप कोई सोचे भी नहीं होगे, कि मतब आप 10 चीज लिखो, 10 में से 11 या आने वाला है, तो 10 कोई नहीं आने वाला है, जिसके इसके बारे में आप 10 मिनट भी सो सकते हो, वो जोच नहीं होगा, जिसके उकरेन कहां ये किसी नहीं वालों था और उकरेन ने पूरा तबाह कर दिया, तो ऐसे कुछ नहीं कुछ और उकरेन ठंडा हो जाए, लेकिन निगेटिव साइड में इतना कुछ हो रहा है जियो पॉलिटिकल में, चाइना जो इतने स्टिफ हैं, कहां पर क्या हो जाए, कब कुछ तो ज्यादा नॉइस भी है, तो क्या नॉइस है, क्या रियालिटी है मालम नहीं, लेकिन अपने ख़़़ को समाल रखना बहु मतलब मेरे ज़्यादा लगाता है leverage का, मतलब मेरे उधार लेकिए पैसा मत लगा, अपना बचते भी ही लगाना है, और जब भी मेरे को यादा confidence सहता है अच्छा लग रहा है तब तो पक्का बयार correct होता है, आपका अभी confidence level कहा कर दो है, अच्छा है, अच्छा है, confidence अच्छ अब देख लेंगे और बढ़ जाएंगे. सब बहुत caution में है, banks अब देखें पूरा recovery जो है निस लेड बाइ banks, and banks have performed like fantastic, so across the board, made small large, even public sector, बहुत खाली private sector कर देखें इस बाद तो public sector ने भी लीड दिखाया, SBI वो result जो है, wonderful results है, और आगे और भी अच्छा आएगा, तो मेरे खियाद से economy is in good shape, there is no reason to be fearful, लेकिन जभी ऐसा रखता है कि let's become a little more ready, मतलब leverage मतले बागी सब बहुत बढ़ी है, correction होगा 15, and 5-10%, 15% correction के हमेशा ready रहे है, बिल्कुल ठीक बात है, आता है तो बड़ा रह लगता है, ready तो रहता है, लेकिन आती ही फिर डिला हो जाता है, आप 40,000 का सोचो ना, जब correction आता है, तो आपको सोचना है कि अगर 2028-3040,000 का निफ्टी हो सकता है, फिर ऐसे में 2000-2000 गट भी जाए, डर किस बात कर, तयार ही र connection, खास हमारी सीरीज की शुरात में, Life at Life आई, इस शो में इतना ही नमस्कार,